हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो बात करेंगे इस वीडियो में आपका एम ई जी फोर के बारे में, जो कि आपकी बुक का नाम है आस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज। और इस पे बहुत कमेंट्स आ रहे हैं कि अभी एग्ज़ाम्स के लिए कि आपको कैसे प्रिपरेशन करना है या फिर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको किस तरीके से डील करना है उनके बारे में एक वीडियो के ऊपर। तो बात करेंगे इसके अंदर कि कौन-कौन से शॉर्ट नोट हैं जो आपके बन सकते हैं एम ई जी फोर में, जो इम्पोर्टेंट आपके शॉर्ट नोट हैं और किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है, कौन से यूनिट को आप छोड़ सकते हैं, कौन सी यूनिट को आपको कंटिन्यू करना ही करना है। तो इससे पहले भी एक वीडियो है, वहाँ पे आप, अ, जो गाइडेंस वीडियो है एम ई जी फोर की, उसको आप देख लीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट यूनिट्स को मेंशन किया है, जो कि आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको ईजिली मिल जाएगी, राइट। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट, अ, शॉर्ट नोट और क्वेश्चंस की जो रिपीट होते हैं, ठीक है। फोर्टीन फिफ्टीन क्वेश्चंस को देखेंगे इस वीडियो में हम, और अगर टाइम ठीक रहा तो थोड़ा सा और भी क्वेश्चंस को देख लेंगे। तो शॉर्ट नोट की अगर हम बात करें तो शॉर्ट नोट किस पे आता है, जैसे कि पिजन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पिजन और क्रियोल के ऊपर शॉर्ट नोट आता है। स्टाइल एंड कंटेंट की स्टाइल क्या होता है या कंटेंट क्या होता है, कभी-कभी दोनों को एक साथ पूछ लिया जाता है, कभी-कभी दोनों को, अ, सेपरेटली पूछा जाता है। फिर आप बात कर सकते हैं फ्रेंच बोरोइंग की, फ्रेंच बोरोइंग क्या है इसके ऊपर। उसके बाद वाह मूवमेंट क्या है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है शॉर्ट नोट में। सबसे पहले हम इम्पॉर्टेंट शॉर्ट नोट को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। शॉर्ट नोट में आपका इंपॉर्टेंट होता है द ओरिजिन ऑफ लैंग्वेज, कि कैसे ओरिजिन हुआ इसका, या फिर थ्योरीज ऑफ लैंग्वेज, दोनों ये पूछ लिया जाता है। कार्डिनल वॉवल, एनोफोरा, उसके बाद है द को प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेटिव, तो ये आता है। नेक्स्ट है इसमें फॉलिंग टोन, कि फॉलिंग टोन क्या होता है, रेजिंग टोन क्या होता है, या फॉलिंग टोन या उसके फंक्शंस क्या होते हैं, ये सब आपको प्लेलिस्ट में टॉपिक्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट इसमें अफिक्सिस, अफिक्सिस पे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, affixes, stems and root. Next इस पे आप देख सकते हैं सी नंबर पे है द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। देखिए स्टैंडर्डाइजेशन पे, अ, शॉर्ट नोट वैसे कम ही आता है, बट कभी-कभी फिर भी रेयर केसेस में पूछ लेता है। Foregrounding as a stylistic device, foregrounding के बारे में आपसे पूछ लिया। आपको हमेशा याद रखना है, मैंने यहाँ पे फोर फोर लिखा है, ए बी सी डी इस तरीके से लिखा है, और ऊपर मैंने मेंशन भी किया है write short note any two of the following. ऐसा मैंने इसलिए किया है ताकि आप थोड़े से हैबिचुअल हो जाओ, बिकॉज एग्ज़ाम में भी आपको इसी फॉर्मेट में आपका क्वेश्चन नंबर वन मिलेगा। वहाँ पे भी यही लिखा रहेगा कि आउट ऑफ फोर आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं, कोई भी दो अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आपके लिए बिल्कुल वैसे ही ऑर्गेनाइज किया है जैसे कि आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं और भी कुछ शॉर्ट नोट, जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो रेजिंग टोन के ऊपर मैंने पहले ही बोल दिया है, सेंटेंसेस और वर्ड से रिलेटेड आ जाता है, जैसे कि simple, complex and compound words या sentence. The process of standardisation, कि स्टैंडर्डाइजेशन का प्रोसेस क्या होता है। नेक्स्ट है इसमें डी पार्ट दिया हुआ है, the cooperative principles. तो ये भी इसी फॉर्मेट से मैंने लिखा है और पेपर में भी इसी फॉर्मेट से आता है आपका। सबसे ऊपर दे दिया जाएगा नोट में answer question number one which is compulsory and attempt any four, all carry equal marks. इस तरह से आपको एक गाइडेंस दी जाती है क्वेश्चन पेपर के अंदर। तो क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है और क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया जाता है, क्वेश्चन नंबर वन में दिया जाता है write short note of any two, मतलब ए बी सी डी आपको चार दिए जाते हैं, वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपसे और उसमें से आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं, कोई भी दो अटेम्प्ट करने हैं। इसमें कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग को भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है इसी की फॉर्म में। अब बात करेंगे, ये तो हुई आपकी शॉर्ट नोट की बात। ये वो शॉर्ट नोट हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और आप इनको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करेंगे। जब पढ़ाई स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले अपने इन्हीं शॉर्ट नोट को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट अब बात करते हैं क्वेश्चन आंसर्स की। तो मैंने क्वेश्चन आंसर उसी फॉर्मेट से लिखा है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन तो आपका क्या हो गया, शॉर्ट नोट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टू से स्टार्ट करूँगी मैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए आपके स्क्रीन पे है, what are Saussure principle of structure linguistics. तो सॉसर का जो प्रिंसिपल था वो बहुत इंपॉर्टेंट है लिंग्विस्टिक की फील्ड में, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है कई बार। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री पे है आपका describe and classify of vowel. इसके ऊपर video अपलोड है कि description and classification of vowel and consonant, इनके ऊपर वीडियोस अपलोड है, आप इसको वहाँ से कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका grammatically changes in modern English. देखिए जो यूनिट नंबर टू है आपकी वो क्या है, उसमें तीन ही क्वेश्चन बनते हैं, ओल्ड इंग्लिश, मिडिल इंग्लिश या मॉडर्न इंग्लिश। तो वहाँ पे इन तीनों क्वेश्चंस को आप प्रिपेयर कर लीजिए। आप ये समझ लीजिए या तो ओल्ड इंग्लिश से पूछेगा, मिडिल इंग्लिश से पूछेगा या मॉडर्न इंग्लिश से पूछेगा। स्पेलिंग्स में क्या चेंजेस आए हैं, जब आप इस टॉपिक को कवर करेंगे तो आप अपने आप ही इसको बहुत अच्छे से क्लैरिफाई कर लेंगे। और ये तीनों टॉपिक्स आपको कहाँ मिलेंगे, जो सक्सेस मेकर का पुराना चैनल है वहाँ पे आप प्लेलिस्ट में जाएंगे एम ई जी फोर का और वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी ईजिली। जिन स्टूडेंट्स ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए। अभी कंटिन्यू एग्ज़ाम्स तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं या गाइडेंस video है या रिपीटेड क्वेश्चन है वो सब इसी नए वाले चैनल पे अपलोड होंगी। तो जिसने भी इसको सब्सक्राइब नहीं किया सो फर्स्टली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। अपने कमेंट्स कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, आपका जो कमेंट्स हैं, जो क्वेरीज हैं वो शॉर्ट आउट की जाएंगी। अब कुछ स्टूडेंट के दिमाग में ये भी सवाल होगा कि आखिर दो चैनल की क्या ज़रूरत थी। सी, हम स्कूल में होते हैं तो मैथ्स की नोटबुक अलग लगाते हैं, साइंस की नोटबुक अलग लगाते हैं, हिंदी की नोटबुक अलग लगाते हैं। Why? Because of separation. In fact अगर मैं बात करूँ तो इंग्लिश में इंग्लिश रीडर की नोटबुक अलग लगती है और इंग्लिश ग्रामर की नोटबुक अलग लगती है। क्यों? ताकि ग्रामर और रीडर दोनों सेपरेट रहें। This is because क्योंकि एक चैनल को मेनली कंटेंट के लिए कर दिया है। आपके ही मैसेजेस आते हैं कि मैम वीडियो नहीं मिल रही है, ये वाली नहीं मिल रही है, वो वाली नहीं मिल रही है, तो this is for separation कि अगर आप एग्ज़ाम में बिल्कुल सारे टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं तो आप इस नए चैनल पे आएंगे जहाँ पे आपको important question answer, guidance video, previous year question paper मिलेंगे। और जो हमारा पुराना चैनल था उस पर एज it is जितना भी पोइट्री, ड्रामा, नोवेल, जो मेन बेसिक कंटेंट है वो सारा वहीं पे अपलोड होगा। आपके लिए भी इजी है, कन्वीनियंस है कि आपको क्वेश्चन आंसर करने हैं तो आप यहाँ पे आएंगे, आपको कंटेंट देखना है मेन तो आप वहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो ये इसी रीज़न की वजह से किया है ताकि थोड़ा सा लीनियंसी रहे और चीज़ें जल्दी मिल जाए हमको। पढ़ने वाले भी आप हैं और पढ़ाने वाले भी मैं हूँ, राइट। सो ये सिर्फ कन्वीनियंस की वजह से, तो आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे जैसे आपने उस चैनल को किया हुआ है। और अगर आप नए हैं, आज पहली बार आपने विजिट किया, तो आप दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? Give detail account of word formation with example from the English language. See, word formation एक ऐसा टॉपिक है जिस पे से क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछेगा। कभी वर्ड फॉर्मेशन का प्रोसेस पूछ लेगा, कभी वर्ड फॉर्मेशन का रोल पूछ लेगा, कभी इंफॉर्मेशन, कभी एग्जाम्पल, कुछ ना कुछ ज़रूर पूछेगा। किस टॉपिक से रिलेटेड? वर्ड फॉर्मेशन से रिलेटेड। और वर्ड फॉर्मेशन का भी पूरा कंप्लीट जो चैप्टर है वो इलाबोरेट किया हुआ है। और कंटेंट पढ़ने के लिए आप कहाँ से पढ़ेंगे? आप पुराने सक्सेस मेकर चैनल पे जाएंगे, आपने सब्सक्राइब किया ही होगा, वहाँ पे आप जैसे ही इस यूनिट को खोलेंगे आपको कंटेंट मिल जाएगा। वहाँ पे एम ई जी फोर को यूनिट के अकॉर्डिंग डिवाइड किया हुआ है कंटेंट को, ठीक है। तो आपके लिए और भी आसानी है, ये सब सिर्फ आपके लिए ही किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how, how do code mixing and code switching help in achieving the communication and social goals. देखिए, कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग एक ऐसा टॉपिक है जो एग्जामिनर का फेवरेट है। ऐसा होता है ना फेवरेट चॉकलेट, तो ये क्वेश्चन कुछ उसी तरीके का है। कभी इस क्वेश्चन को शॉर्ट नोट में पूछ लिया जाता है तो कभी इस क्वेश्चन को क्वेश्चनिंग की फॉर्म में पूछ लिया जाता है। और कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग दोनों को बहुत अच्छे तरीके से मैंने क्लियर किया हुआ है। आप इसको चैनल प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, हमारा जो पुराना चैनल है। और कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग के साथ एक और चीज़ जो आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती है वो है पिजन और क्रियोल के बारे में भी इसी तरीके का क्वेश्चन है। कभी शॉर्ट नोट में पूछ लिया जाता है तो कभी ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है।
Next question is question number seven, why language is essential and what are different types of language planning. अब देखिए ये क्वेश्चन बहुत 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 बार रिपीट हुआ है कि जो लैंग्वेज है वो इसेंशियल क्यों है, और ये एक जनरल क्वेश्चन भी है, ज़रूरी नहीं है कि आपने जो थ्योरी में पढ़ा, जो बुक में पढ़ा, जो वीडियो में पढ़ा वही आपको लिखना है। ये आप जनरली सोचिए कि जो लैंग्वेज है वो इम्पोर्टेंट क्यों है, why the language is important. अगर मैं आप आपको एक टॉपिक पढ़ा रही हूँ, किसकी हेल्प से? With the help of language. मैं बोल के तो पढ़ा रही हूँ, मैं हिंदी में बोल रही हूँ या इंग्लिश में बोल रही हूँ, क्या है वो? लैंग्वेज है। अगर आपको लैंग्वेज नहीं आएगी तो आप समझ नहीं पाएंगे, और मुझे लैंग्वेज नहीं आएगी तो मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाऊँगी, राइट right? मुझे पढ़ाने के लिए भी लैंग्वेज की ज़रूरत है और आपको पढ़ने के लिए, समझने के लिए भी लैंग्वेज की ज़रूरत है। तो लैंग्वेज प्लानिंग से भी एक क्वेश्चन आता है, और अक्सर लैंग्वेज प्लानिंग का क्वेश्चन जो है वो लास्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है आपका। तो इसको मैंने नंबरिंग टू से की है, two three four five six seven, तो यहाँ पे ये सेवन क्वेश्चन कंप्लीट हुए। शॉर्ट नोट हमने पहले ही डिस्कस किया। अब बात करते हैं एक और सेट की, जिसमें मैं आपको दोबारा से कितने क्वेश्चंस कराने वाली हूँ, सेवन क्वेश्चंस ही कराने वाली हूँ, ठीक है। तो क्योंकि इससे पहले, सबसे पहले हमने क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस कर लिया था। क्वेश्चन नंबर वन में क्या था? क्वेश्चन नंबर वन में आपका तो बात होती है क्वेश्चन नंबर टू से। क्वेश्चन नंबर टू ये बिल्कुल मैंने पेपर के पैटर्न की तरह यहाँ पे लिखा है कि क्वेश्चन नंबर वन स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिया आपसे कि कुछ जो कंटेंट थे, जो टॉपिक्स थे, जो शॉर्ट नोट थे वो आपके साथ वहाँ पे डिस्कस किया। यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चंस की बात कर रही हूँ मैं, because questions भी फोकसिंग है। और दूसरी बात ये आपको पता होना चाहिए कि शॉर्ट नोट को छोड़ के आपके पास कितने क्वेश्चन है, टू से लेके सेवन तक क्वेश्चन है। काउंट करेंगे two three four five six seven, मतलब छः क्वेश्चन हैं। And out of six question you have to attempt any four, ठीक है। एनी फोर आपको यहाँ से अटेम्प्ट करना है, मतलब आप दो क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं, ठीक है, दो क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है कि how does human language is different from animal language. और ये एग्जैक्ट सेम टॉपिक मैंने वीडियो में कवर किया हुआ है कि कैसे ह्यूमन की लैंग्वेज जो है वो एनिमल के लैंग्वेज से डिफरेंट होती है। और ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली में रिपीट हुआ था, I think जो आपका अभी 2021 वाला जो पेपर हुआ था उसमें सेम क्वेश्चन आया था कि जो एनिमल्स की लैंग्वेज है और जो ह्यूमन बींग्स की लैंग्वेज है वो किस तरीके से डिफरेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, और इस पर देखिए मैंने लिख भी दिया है कि वीडियो अपलोडेड है इसकी, ठीक है। Give an account to Latin borrowing in English. कभी कभी लेटिन बोरोइंग के बारे में पूछ लेता लिया जाता है, कभी कभी फ्रेंच बोरोइंग के बारे में पूछ लिया जाता है। ये टॉपिक मैं विद इन वन और टू डे अपलोड कर दूंगी आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, examine the three ways by which, by है ये, बी एच नहीं है, बी वाई बाय होगा, Meaning change changes takes place, किस तरीके से मीनिंग बदल जाती हैं, कौन से तीन तरीके हैं। तो ये वर्ड फॉर्मेशन का एक वीडियो अपलोड है जहाँ से आपको ये कंटेंट कंप्लीट मिल जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट वर्ड फॉर्मेशन की बात ना करके इन्होंने क्या बात कर ली है कि तीन कौन से ऐसे तरीके हैं जिस जिससे मीनिंग चेंज हो जाती है। As I told you earlier कि ये जो एग्जामिनर है ना, ये क्वेश्चन को मोल्ड करता है, ठीक है। अब इसने सीधा वर्ड फॉर्मेशन ना देकर यहाँ पे मीनिंग चेंजेस की बात कर ली, पर वो किसमें आएगा, वर्ड फॉर्मेशन में आएगा। That's why यहाँ पे आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए मैंने वर्ड फॉर्मेशन वीडियो लिख दिया है और उसे रेड पेन से हाईलाइट कर दिया है, ठीक है, ताकि आप कन्वीनियंट रहें, इसको ढूंढ के इसको कर सकें, कवर कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, discuss the consequences of bilingualism on on the individual and society. किस तरीके से जो बाइलिंगुअलिज्म है वो काम करता है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इसको भी बहुत अच्छे से इलाबोरेट किया। I am not discussing here topics, मैं सिर्फ क्वेश्चंस की बात कर रही हूँ। टॉपिक्स आपको सारे मिल जाएँगे, आप जैसे ही गूगल पे सर्च करेंगे या फिर आप वीडियो की प्लेलिस्ट में जाएंगे, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, आपको ये सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। आप वहाँ से इसको कवर कर सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is again, देखिए code mixing and code switching को दोबारा मैंने इंपॉर्टेंस दी है और ये इंपॉर्टेंस इसलिए दी है क्योंकि बहुत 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 रिपीट हुआ है। कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग आप ये समझ लीजिए आपके पेपर में आना ही आना है, एक क्वेश्चन फिक्स समझ लीजिए आप। Pidgin and creole, code mixing, word formation, ठीक है। लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, जैसे कि लैंग्वेज या तो क्वालिटीज़ पूछ ली जाएगी, characteristics of language, human language किस तरीके से एनिमल लैंग्वेज से डिफरेंट है, या फिर origin of language, theories of language, ये तीन चार क्वेश्चन बनते हैं लैंग्वेज पे। और आप देखेंगे जब आप चैनल प्लेलिस्ट पे जाएंगे, एम ई जी फोर में यूनिट नंबर वन पे जितने भी लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, तीन चार वीडियोज़ में अपलोडेड है। It means कि आपने चार वीडियो कर ली, आपका एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, एक यूनिट कंप्लीट हो गया। एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन आपके हाथ में है, ठीक है। तो थोड़ा सा स्मार्ट स्टडी कीजिए। अभी अभी टाइम ऐसा है कि एम ई जी फोर सबसे डिफ़िकल्ट भी है और एम ई जी फोर सबसे ईजी भी है। देखिए डिफ़िकल्ट किसके लिए, जो पढ़ते नहीं है बिल्कुल भी, वो सोचते जाएंगे कहानी लिख के आएंगे और नंबर मिल जाएंगे। सो इसमें ऐसा नहीं है। और इजी क्यों है, आपने एक बार कंसेप्ट सीख लिया, जैसे कि ग्रामर में होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस आपको समझ में आ गया कि इसमें क्या लिखना है, is M R के साथ क्या होगा, ही she it के साथ क्या होगा, तो आप ज़िंदगी में आपसे कभी भी पूछा जाए तो आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस तो बना ही लेंगे। ये उसी तरीके का है। आपने एक बार दो बार वीडियो देख ली, एक बार अपने नोट्स बना लो, और इसमें नंबर जो आपको एग्ज़ाम में लिखना होता है आप पॉइंट्स में लिखिए, जितना पॉइंट्स लिखेंगे आपको उतने ही नंबर मिलेंगे। बाकी एग्ज़ाम में आपको कैसे अटेम्प्ट करना है इसकी एक वीडियो मैं बनाऊंगी, एक क्वेश्चन को लेके कि किस तरीके से आपको पेपर में क्वेश्चन लिखना है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात होती है given account of the process of standardisation of language with example. तो इसकी भी video अपलोड है, आप उसे यहाँ से कवर कर। अब देखिए ये कुछ क्वेश्चंस थे अराउंड, मैंने आपको दो सेट कराए हैं, शॉर्ट नोट कराया है स्टार्टिंग में, उसके बाद मैंने क्वेश्चंस की बात की है, दो से सेवन तक क्वेश्चन की बात की है, two three four five six seven. जिस तरीके से पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा उसी तरीके से मैंने यहाँ पे आपको क्वेश्चंस दिए हैं ताकि आप हैबिचुअल रहें। ठीक है, लिखने का मैं लिख सकती थी top ten question, top twenty question, but I want to explain you कि पेपर में किस तरीके से किस तरीके का फॉर्मेट आता है और आपको किस तरीके से अटेम्प्ट करना होता है। कई स्टूडेंट्स काफ़ी टाइम से मैसेज कर रहे हैं एम ई जी वन के लिए, कभी फोर के लिए, नहीं हो पा रहा था, क्यों नहीं काम हो पा रहा था चैनल पे, because of health issue, but right now I am well और डेली आपको वीडियोस मिलेंगी चैनल पे, तो उसके लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, डेली आपको वीडियोस मिल जाएंगी। अपना ध्यान रखिए और थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहिए। जो भी प्रॉब्लम्स हैं आप क्या करेंगे, कमेंट सेशन में मुझे लिखेंगे और इस अपने नए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अपनी एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि टॉपिक और मेन कंसेप्ट जितने भी हैं वो सब आपके पुराने चैनल पे हैं। यहाँ पे क्या होगा, important questions, guidance video, important tips for exams, ये सब यहाँ पे अपलोड होगा और असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट। तो अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए और video अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन ठीक लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। आप बहुत कंजूसी करते हैं लाइक करने में, राइट? आपका लाइक मुझे मोटिवेशन देता है, so don't forget to like the video, share कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आपको वीडियोस इसी पे मिलेंगी जितने भी क्वेश्चन आंसर और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। तो मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट video में विद न्यू एम ठीक है, कैसे आपको क्लियर करना है। सो, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्टे कनेक्टेड विद आप ही का चैनल है ये, एंड thank you.